दोस्तों, जो विद्यार्थी हरियाणा के विभिन्न पॉलिटेक्निक कॉलेजेस से पॉलिटेक्निक डिप्लोमा कर रहे हैं और अभी करंट में थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर में वो पढ़ाई कर रहे हैं, उन सभी विद्यार्थियों के लिए एग्जाम से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ दी है बोर्ड ने। उन सभी दोस्तों के लिए, उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो एग्ज़ाम होंगे वो ऑफलाइन मोड में होंगे और साथ ही उनके एग्ज़ाम की जो डेट रहेगी वो टेंटेटिव डेट बोर्ड ने जारी की है। इट मीन्स 19 फरवरी से उन सभी विद्यार्थियों के ऑफलाइन मोड में एग्ज़ाम होने वाले हैं। पहला पॉइंट बोर्ड ने यही दिया अपने लेटर में कि रीअपियर और रेगुलर जो थ्योरी के एग्जाम होंगे थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के विद्यार्थियों के लिए वो टेंटेटिवली 19 फरवरी 2021 से ऑफलाइन मोड में होंगे। साथ ही में बोर्ड ने ये बताया है कि जो एग्जाम्स हैं वो इस प्रकार से होंगे। Exam of fifth semester shall be held first followed by third semester. Mean सबसे पहले फिफ्थ सेमेस्टर के लिए टेंटेटिव डेट शीट है जो कि 19 फरवरी से 27 फरवरी 2021 में होंगे और ऑफलाइन मोड में होंगे। जो थर्ड सेमेस्टर के हैं उन सभी के लिए टेंटेटिव जो डेट है वो 1 से 10 मार्च, मीन्स 1 मार्च से 10 मार्च 2021 के बीच में होंगे और वो सभी ऑफलाइन मोड में होंगे। साथ ही प्रैक्टिकल एग्जाम की डेट शीट बोर्ड ने जारी की थी 8 तारीख से लेके, यानी 8 फरवरी 2021 से लेकर के 13 फरवरी 2021 तक रहेगी। तो वो कंसर्न इंस्टीट्यूट में बात करें, जो विद्यार्थी जिन संस्थानों में पढ़ रहे हैं अपने वहाँ कंसर्न इंस्टीट्यूट से बात करें। यही इन्होंने बोर्ड ने भी दिया है, the institutions have been allowed to reschedule the practical exams in offline mode in accordance with the above theory exams of third and fifth semester. Means third और फिफ्थ सेमेस्टर के जिस हिसाब से ये एग्जाम की डेट बताई गई है इसी हिसाब से वहाँ पे कंसर्न इंस्टीट्यूट अपने जो शेड्यूल है वो जारी करेगा और विद्यार्थियों को ये एडवाइस दी जाती है कि वो अपने संस्थान से कांटेक्ट करें जो भी शेड्यूल में किसी तरह का बदलाव हुआ है। तो दोस्तों, ये बोर्ड की तरफ से बड़ी खबर है उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो लगातार सोच रहे थे कि इस बार फिर से ऑनलाइन मोड में एग्जाम होंगे, तो वो ऑफलाइन मोड में होंगे और कंसर्न जो इंस्टीट्यूट है वहीं पे उन सभी के एग्जाम्स होंगे। और जो फिफ्थ सेमेस्टर के विद्यार्थी हैं उन सभी के लिए 19 फरवरी 2021 से स्टार्ट होंगे और वो 27 तारीख तक ख़त्म हो जाएंगे। इसके तुरंत बाद थर्ड सेमेस्टर के जो रेगुलर विद्यार्थी हैं उनका 1 से लेके 10 मार्च तक एग्जाम होंगे। साथ ही में जिन विद्यार्थियों के रीअपियर था फर्स्ट nd ईयर में और 3rd ईयर में, 2nd ईयर में थर्ड सेमेस्टर में और फिफ्थ सेमेस्टर में जिन विद्यार्थियों के रीअपियर था वो सभी विद्यार्थी भी यहाँ पे अपीयर हो सकते हैं और अपने एग्जाम्स दे सकते हैं। इसके अलावा करंट में जो एग्जाम्स चल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग जो विद्यार्थी सेकंड सेमेस्टर, फर्स्ट सेमेस्टर और जो विद्यार्थी फोर्थ सेमेस्टर और फिफ्थ सिक्स सेमेस्टर में जिनके रीअपियर हैं उन सभी के एग्जाम्स इसी प्रकार चल रहे हैं जैसे अभी करंट में वो शेड्यूल दिया हुआ है। तो दोस्तों, सभी विद्यार्थियों के लिए, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के विद्यार्थियों के लिए ये बोर्ड ने गाइडलाइन जारी कर दी है। प्रैक्टिकल एग्जाम्स में भी अब 8 से 13 के बीच में कुछ बदलाव हो सकता है, वो अपने कंसर्न इंस्टीट्यूट से बात करें। इसके अलावा जो एग्जाम की डेट है वो 19 से 27 फरवरी लास्ट ईयर के जो विद्यार्थी हैं जो करंट में अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, जो इस समय फाइनल सेमेस्टर में अपीयर है, फाइनल ईयर में अपीयर हैं, और इसके अलावा जो विद्यार्थी थर्ड सेमेस्टर में अपीयर हैं यानी कि सेकंड ईयर में अपीयर हैं, उन सभी विद्यार्थियों के लिए एक से दस मार्च के बीच में एग्जाम होंगे। सभी एग्जाम्स ऑफलाइन मोड में होंगे। Thank you दोस्तों।